नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है वृश्चिक राशि वालों। 25 अप्रैल की सुबह दो बजकर छब्बीस मिनट पर बुध देव मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे और यहाँ पर बुध देव सूर्यदेव का साथ पाएंगे, क्योंकि सूर्यदेव पहले से मेष राशि में विराजमान हैं। बुध देव आने से दोनों एक साथ हो जाएंगे। ऐसे में आप वृश्चिक राशि के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, लेकिन उसके पहले दो बातें जान लें कि वृश्चिक राशि की कुंडली में अगर बुध गड़बड़ हो जाए तो आप में जितनी योग्यता है उस योग्यता के बावजूद आपको उपलब्धि नहीं मिल पाती, दिक्कतें बढ़ जाती हैं, स्किन की समस्या होती है या फिर वाणी की समस्या भी परेशान करती है। और बुध को मजबूत करने के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप अपने खान पान को शुद्ध और सात्विक बनाए रखें। लेकिन इस समय बात कर रहे हैं हम, इस गोचर में क्या कुछ फल आपके जीवन में आपको मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर बुध देव सूर्य के साथ हैं और बना रहे हैं बुधादित्य राजयोग। लेकिन जब आप के बारे में हम बात कर रहे हैं तो आपके जीवन में इस समय इसका क्या फल मिलेगा। देखिए, आपकी राशि से छठे भाव में बुध का गोचर हो रहा है और सूर्यदेव भी छठे भाव में ही विराजमान है। अब यहाँ पर बहुत अच्छी स्थिति नहीं होती है, तो इस समय आपको थोड़ी परेशानी तो होगी, तो थोड़ा सा संभल के रहना। हम आपको उपाय भी बताएंगे, तो उस उपाय को अमल में लाइएगा। देखिए, इस समय आपको स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी आ सकती है। अपने स्वास्थ्य का बहुत ख्याल रखिए और अपनी स्किन का, जैसा हमने कहा कि वृश्चिक राशि के कुंडली में अगर गड़बड़ हो जाए तो स्किन की प्रॉब्लम और वाणी की प्रॉब्लम दोनों होती है। यानी कुछ भी बोल देंगे आप, अच्छा भी बोलेंगे तो लोगों को बुरा लगेगा। तो आपकी स्किन की प्रॉब्लम हो रही है यहाँ पर, तो आपको संभल के रहना है, किसी तरह कोई एलर्जी वगैरह ना हो जाए, किसी से बात विवाद झगड़े लड़ाई ना हो जाए, क्योंकि आपके लिए तो बुध फेवरेबल नहीं है, ऊपर से छठे भाव में है तो और भी ज़्यादा गड़बड़ हो जाएगा। अब ऐसे में किसी से भी झगड़े लड़ाई वाद विवाद नहीं करना है, चाहे आपका ऑफिस हो, आपके व्यवसाय स्थल हो या घर परिवार पड़ोसी हो। इस समय जहाँ तक संभव हो शांत रहें, वरना आपके खर्चे भी बढ़ेंगे। शांत रहें, चीज़ों को इग्नोर करें। और इस समय आपके जो डेली इनकम है वो भी थोड़े गड़बड़ हो जाएंगे। छठे भाव का बुध लगता है यहाँ पर आपके जीवन में चीज़ें इधर की उधर करेंगी करेंगे। तो ऐसे में क्या करें कि जीवन में बेहतर होने लगे सब कुछ।
देखिए, आपकी जो इनकम है उसमें गिरावट हो सकती है और धन के मामलों में परेशानी आ सकती है। कहीं कर्जा ना बढ़ जाए, इस पर ध्यान देना है। किसी से कर्ज ना लेना पड़ जाए, इस पर ध्यान देना है। ये जो बेवजह की सबकी हेल्प करते हैं वो इस समय कम से कम कम करें, क्योंकि आपके लिए ये समय थोड़ा सा भारी रहने वाला है। तो आपको सफलता तो मिलेगी, रुके हुए काम भी पूरे होंगे, लेकिन आपको हार्ड वर्क करना होगा, बहुत ही ज़्यादा वर्क। जो विद्यार्थी हैं उनके लिए हालांकि थोड़ा सा ये समय लगेगा, मन मस्तिष्क को भटका रहा है, लेकिन फिर भी आप अपने लक्ष्य की तरफ फोकस बनाए रखें। आपको तमाम जो आपके सपने हैं वो पूरे होंगे, आप आगे भी बढ़ेंगे। बस आपको थोड़े से संभल के रहना है, मन को भटकने नहीं देना है। बुध इस समय आपके जो उच्चाधिकारी हैं, आपके जो बॉस हैं, यानी बड़े लोगों जिसके अंदर आप काम करते हैं, उस पर, उसके संबंधों पर भी नज़र असर डाल रहा है। तो ऐसे में उन संबंधों को संभाल कर रखिए। किसी भी तरह की कोई समस्या आने ही ना दे, आ जाती है तो उसको बहुत ही ज़्यादा आप अपनी बुद्धिमानी से सॉल्व करें। तो इन बातों का ध्यान रखिए और बुधवार के दिन संभव हो गणेश जी को दुर्वा एक प्रकार की घास होती है अर्पित करें। और साथ ही साथ यहाँ पर होता क्या है ना, आप देखिएगा वृश्चिक राशि वालों के लोग मानसिक और भावनात्मक रूप से कमज़ोर होते हैं, क्योंकि इनका बुध इनके लिए फेवरेबल नहीं होता। तो हमने कहा गणेश जी को आप बुधवार के दिन दुर्वा एक प्रकार का घास होता है अर्पित करें। संभव हो तो भगवान श्री कृष्ण को दो तुलसी के पत्ते अर्पित किया करें। उनसे प्रार्थना करें कि जीवन में जो कुछ भी गलती हुई है उसे माफ़ करें और जीवन को बेहतर करें, तमाम ग्रह अच्छे फल दें। इससे आपके लिए शुभ फल आपको मिलने लगेगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब जरूर करें। हर हर महादेव, धन्यवाद।